Hello my dear students, welcome to B L online classes. Students, हम बात कर रहे थे जो इंग्लिश का 11th क्लास का चौथा लेसन है और उसमें जिसका नाम था Landscape of the Soul, और उस लेसन को यहाँ तक हमने पढ़ लिया था। आज हम यहाँ से इसको शुरू कर रहे हैं इन द चाइनीज स्टोरी से। तो स्टूडेंट्स चलो इसको रीड करते हैं। In the Chinese story the emperor commissions a painting and appreciates its outer appearance. Appreciate क्या होता है? देखिए, अप्रिशिएट होता है प्रशंसा करना। तो इसमें देखिए चाइनीज़ कहानी में राजा एक क्या करता है, चित्र बनवा लेता है और मन ही मन मतलब खुद ही उसके प्रशंसा करता रहता है, उसके आउटर अपीयरेंस मतलब जो बाहर का दिखावा होता है, उसकी बाहरी दिखावट होती है उसको देखते हुए। But the artist reveals to him to the true meaning of his work. कि देखो इसमें जो एम्परर था, शासक था, राजा था, उसको तो अं-, अंदर का मतलब तो पता नहीं, वो सिर्फ जो बाहर से दिखती है वही चीज़ देख के प्रशंसा करता है। लेकिन एक जो कलाकार होता है वो उसके अंदर का मीनिंग दिखाता है उसका, कि मेरी ये जो कला है, आर्ट है, ये बनाने के पीछे मतलब मकसद क्या छिपा हुआ है, कि मैं इससे क्या संदेश देना चाहता हूँ, वो ये चीज़ बताता है। The emperor may rule over the territory he has conquered. इसमें क्या है, टेरिटरी किसको बोलते हैं, क्षेत्र को, कि राजा सिर्फ अपना जो जीत चुका है, जिस क्षेत्र को कॉन्कर्ड होता है, जीता हुआ, उस क्षेत्र के ऊपर सिर्फ रूल कर सकता है, शासन कर सकता है। But only the artist know the way within. लेकिन जो आर्टिस्ट है वो ही आंतरिक, विदिन मतलब आगे अंदर का जो रास्ता है, मतलब राज्य को कैसे जीता, क्या किया, वो चीज़ है जो सिर्फ एक आर्टिस्ट ही बता सकता है। Let me show the way, कि चलो मुझे वो रास्ता दिखा, देख, दिखाने दो। Sorry, the Tao, a word that means both the path और द मेथड। डाओ, डाओ का अर्थ क्या है कि जिसका अर्थ है रास्ता या फिर तरीका। And the mysterious work of the universe, universe कहते हैं ब्रह्मांड, कि ब्रह्मांड के अंदर जो मिस्टीरियस रहस्यात्मक शब्द है, जो रहस्यात्मक गतिविधियां हैं, जो भी वो है। तो डाओ एक ऐसा शब्द है जिसके ये अर्थ होते हैं। अब देखो next, the painting is gone, painting जा चुकी है, but the artist has reached his goal. अब देखो पेंटिंग तो क्या है, गायब हो गई थी, अब गायब हो जाती है, टूट जाती है, कुछ हुए थे, जैसे इसमें भी एक बताया था कि आर्टिस्ट खुद अपनी पेंटिंग के अंदर आता है और पेंटिंग उड़ जाती है, वहाँ से गायब हो जाती है। लेकिन आर्टिस्ट अपने गोल पर, गोल मतलब अपने टारगेट तक पहुँच चुका है। Beyond any material appearance. Material appearance क्या होता है कि कोई भी बात भौतिक, जो भी मतलब कोई मटेरियल है, पदार्थ है, कोई भी भौतिक लालच है, उन सभी से दूर हो चुका है वो।
A classical Chinese landscape is not meant to reproduce an actual view. Classical बोले शास्त्रीय को, मतलब इसमें क्या कि एक शास्त्रीय चीनी जो प्राकृतिक दृश्य है, लैंडस्केप किसको बोल देते हैं, अपने प्राकृतिक दृश्य है, वो किसी भी वास्तविक दृश्य की नकल करने के लिए नहीं बनाया जाता। ऐसा नहीं है कि सेम टू सेम अपने किसी की नकल कर देंगे। As would a western figurative painting, मतलब जैसा कि क्या है वेस्टर्न, वेस्टर्न क्या होता है पश्चिम साइड की कोई भी जो आकृतियाँ हैं, ये जो भी चित्र है जिसमें उनमें बनाया जाता है, पेंटिंग्स में बनाया जाता है। जब कोई यूरोप, अब इसमें देखो whereas the European painter, इसमें यही है कि वेरियस मतलब यहाँ तक कि जब कोई भी यूरोपियन पेंटर है, जो यूरोप का कोई पेंटर है, wants you to borrow his eyes and look at a particular landscape exactly as he saw it. मतलब ऐसे यही है कि कोई भी जब यूरोप का कोई पेंटर है वो क्या चाहता है कि आप अब हम आपकी आँखें उसको उधार दें ताकि आप उसका कोई भी लैंडस्केप है जो आप वो कोई भी लैंडस्केप बना चुका है उसको आप ध्यान से देखें। फ्रॉम ए स्पेसिफिक एंगल, मतलब किसी भी विशेष एंगल से, हर कोण से देखें। The Chinese painter does not choose a single view point, और जो चाइनीज़ पेंटर है वो सिंगल व्यू पॉइंट नहीं रखते, इस प्रकार का मतलब नहीं रखते कि हमारी सिंगल तरीके से, एक ही तरीके से हमारी जो कलाकारी है वो देखी जाए। His landscape is not a real one, मतलब वो कहते हैं इसका जो लैंडस्केप है जो बाहर से दिखाई देता है वो रियल नहीं है, वास्तविक नहीं है। And you can enter it from any point. देखो जो पाश्चात्य मतलब यूरोप की साइड के जो भी आर्टिस्ट हैं, कलाकार हैं, वो क्या कहते हैं कि आप हमारी अंक, आप आपकी आँखें हमें उधार दो, उधार दो मतलब आप अपनी आँखों से हमारी कलाकारी को देखो, चित्रकारी को देखो। लेकिन जो चाइनीज चित्रकार हैं वो क्या कहते हैं कि हमारी चित्रकारी को सिर्फ देखो ना, आप इसके अंदर घुस जाओ, इसका मतलब समझो अंदर से। The artist creates a path for your, your eyes to travel up and down, कि वो एक ऐसा पाथ बना देते हैं, रास्ता बना देते हैं जिसमें क्या है कि आप क्या देखते हो, ऊपर नीचे जहाँ भी जाओ उसकी आर्टिस्ट की जो आर्ट है उसको ध्यान से देखो पूरा। देन बैक अगेन, और फिर से वापस आ जाओ इन ए लेजरली मूवमेंट। इसमें यही है कि बिल्कुल इधर उधर जाओ, वापस देखो और सारा देख के इधर उधर निकल जाओ, और यही एक ऐसा लग रहा है कि जैसे बिल्कुल सच है बात, मतलब इसमें क्या है कोई सही मूवमेंट कर रहे हैं आप। This is even more true in the case of the horizontal scroll. अब इसमें देखिए, this is even more true in the case of horizontal scroll in which the action of slowly opening one section of the painting then rolling it up to move on the, on to the other adds a dimension of time which is unknown in any other form of painting. किसमें यही बताया गया जो चाइनीज़ पेंटिंग है उसमें क्या करते हैं, हम एक साइड से खोलते हैं कागज़ लपेटा हुआ, फिर उसको हटाते हैं, बंद करते हैं, दूसरी साइड से खोलते हैं, तो हमें इसमें बीच में देखो समय मिल जाता है, डिमेंशन ऑफ टाइम ये आ गया ना, मतलब समय का कोई आयाम या समय का थोड़ा गैप मिल जाता है हमें और हम उस चीज़ को समझ पाते हैं। It also requires the active participation of the viewer. और इसमें क्या है, हमारे एक्टिव पार्टिसिपेशन मतलब पूरे एक्टिव होकर सक्रियता से भागीदारी देनी पड़ती है हमें पेंटिंग में, फिर ही हम उसको समझ पाते हैं। A participation which is physical as well as mental, सिर्फ शारीरिक रूप से नहीं मानसिक रूप से भी हमें उसके लिए सक्षम होना आवश्यक है। The Chinese painter does not want you to borrow his eyes. Chinese painter क्या कहते हैं, आप आपकी आँखें मत दो उनको। He wants you to enter his mind. वो यही चाहते हैं कि आप हमारे माइंड में एंटर हो जाओ, हमारे दिमाग में प्रवेश कर लो। The landscape is an inner one spiritual and conceptual space. अब की देखो जो इसमें क्या है, लैंडस्केप है, कोई भी दृश्य जो हमने बनाया है वो क्या स्पिरिचुअल, स्पिरिचुअल क्या होता है आध्यात्मिक, कॉन्सेप्चुअल होता है अवधारणात्मक, मतलब वो आध्यात्मिक भी होता है, आपकी आत्मा से भी जुड़ा हुआ होता है। और कंसेप्शनल, कॉन्सेप्चुअल क्या होता है अवधारणा, मतलब जिसके पीछे कोई ना कोई थ्योरी होती है। तो हम नेक्स्ट देखते हैं इसको। The concept is expressed as Shanshui, literally mountain water. अब देखो इस विचार को, मतलब इस कॉन्सेप्ट को व्यक्त किया गया है किसके द्वारा, शैनशुई के द्वारा व्यक्त किया गया या सैनशुई के रूप में, एज सैनशुई आ गया, सैनशुई के रूप में व्यक्त किया गया। लिटरली, लिटरली क्या होता है, जिसका मीन है, मतलब क्या है जिसका माउंटेन वाटर, माउंटेन किसको बोल देते हैं हम, पर्वत को, तो माउंटेन वाटर क्या हो जाएगा, पर्वतीय जल, जिसका मतलब होता है पर्वतीय जल। Which is use together represent the world landscape. और जो देखिए किसके लिए यूज किया गया है, मतलब पूरा संसार दिखाया जाए जिसमें लैंडस्केप में, इस चीज़ के लिए उसका यूज़ करते हैं। More than two element of an image, इसमें एक से ज़्यादा मतलब या दो से ज़्यादा एलिमेंट, एलिमेंट होते हैं तत्व, तत्व डाले जाते हैं इमेज में। These represents two complementary poles, और इसमें क्या होता है दो पोल्स मतलब दो ध्रुव दिखाई जाते हैं, जैसे अपने होते हैं ना उत्तरी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव, इस टाइप से। Reflecting the dualist view of the universe. और इसमें क्या होता है कि दो तो अपने को क्या करते हैं वो पोल दिखाते हैं। पोल क्या दिखा देंगे आपको अभी बता दिया, पोल किसको बोलेंगे, ध्रुव, दो ध्रुवों को दिखा देंगे। और फिर इसमें क्या है, reflecting the dualist view of the universe, मतलब पूरे ब्रह्मांड का एक व्यू दिखाया जाता है इसमें। The mountain is yang, mountain को नाम क्या दिया गया पर्वतों को yang, reaching vertically towards heaven, वो स्वर्ग की तरफ पहुँचते हैं, सीधे खड़े हुए पर्वत है। स्टेबल खड़े हुए, वार्म मतलब गर्म, and dry in the sun, और सूर्य में जो सूख चुके हैं। While the water is yin, और जल को क्या नाम दिया गया है उस पिक्चर में, yin. Horizontal and resting on the earth, वो क्या है पृथ्वी के ऊपर बिल्कुल सपाट पड़ा हुआ और आराम कर रहा है जैसे।
Fluid, moist and cool. Fluid मतलब वो लिक्विड के रूप में है, जल तरल के रूप में है, मॉइस्ट मतलब नमी है उसमें, और कूल है वो ठंडा है। The interaction of yin, the receptive feminine aspect of the universal energy. अब इसमें यही है, देखिए यिन है जो वो क्या रिस्पेक्ट, रिसेप्टिव, रिसेप्टिव क्या होता है, ग्रहण करने वाला। रिसेप्टिव देखो इसको, रिसेप्टिव मतलब रिसीव से बनाया तो क्या है, ग्रहण करने वाला। अब इसमें देखिए फेमिनाइन, फेमिनाइन किसको बोल देंगे, स्त्रीलिंग को, मतलब ये स्त्रीलिंग विचारधारा पर जुड़ा हुआ है। इसका तत्व जो यांग इसको नाम दिया गया है वो क्या है, एक स्त्रीलिंग की तरह है, हर चीज़ को ग्रहण करने वाला है। And its counterpart yang, active and masculine. और अब इसमें दिया गया है जो यांग है, जो यिन है वो तो क्या है, फेमिनाइन बोला, जो यांग है वो क्या है, मैस्कुलाइन। मैस्कुलाइन कहते हैं पुल्लिंग बोला गया है, और वो पूरा एक्टिव रहता है जो पहाड़ है। Is of course a fundamental notion of Taoism. और ये क्या है डाओइज्म का, या जिसको बोल देते हैं हम दाओवाद भी कह देते हैं लोग डाओइज्म को। और इसका एक फंडामेंटल, फंडामेंटल क्या बोलेंगे, अपने आधारभूत विचार है जो इसका। What is often overlooked is an essential third element. और अब इसमें एक थर्ड एलिमेंट भी दिखाया गया है, तीसरा तत्व भी दिखाया गया है, the middle void where there interaction takes place. और बीच की जगह जिसे लगभग इंटरेक्शन कर दिया जाता है, मतलब नजरअंदाज कर दिया जाता है, वो क्या चीज़ है अब देखिए। This can be compare with the yogic practice of pranayama. और इसे हम प्राणायाम से तुलना कर सकते हैं। Breathe in, retain, breathe out, मतलब सांस अंदर लो, रिटेन मतलब रोको, ब्रीथ इन मतलब सांस अंदर लो, रोको, और सांस वापस एक्सहेल करो, बाहर निकालो। The suspension of breath is void where meditation occurs, मतलब जहाँ पे भी मेडिटेशन, मेडिटेशन कहते हैं योग को या ध्यान को अपने, मतलब यहाँ पे भी ध्यान लगाया जाता है, योग किया जाता है, ध्यान घटित होता है, तो वहाँ पे सांस रुक सकता है। The middle void is essential, मतलब जो मिडल वॉइड हम जिसमें बोल रहे हैं सांस रोकना है, जो मिडल वॉइड बीच का, वो बहुत एसेंशियल आवश्यक है हमारे लिए। Nothing can happen without it, इसके अलावा कुछ भी नहीं हो सकता, इसके बिना कुछ नहीं हो सकता। Hence the importance of the white unpainted space is Chinese in Chinese landscape. और ये हम जो बात कर रहे हैं सारी एक पिक्चर दिखाई गई है, पिक्चर में एक तरफ जल दिखा दिया गया, एक तरफ पहाड़ दिखा दी गई, बीच में खाली जगह दिखा दी गई। तो अब इसमें क्या है, एक तरफ भी शो क्या कर रहा है, इसमें अर्थ ये मिल रहा है कि हम एक तरफ से सांस लेते हैं, एक तरफ से सांस को रोकते हैं बीच में, और एक तरफ से निकालते हैं सांस को। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो हम इग्नोर कर देते हैं वो क्या है, सांस को रोक के रखना, और उसके बिना हम कुछ भी नहीं कर सकते, सिर्फ यह चीज़ इसमें दिखाई गई है।
This is also where man finds a fundamental role, और यही चीज़ है जहाँ पे आदमी एक फंडामेंटल मतलब आधारभूत एक भूमिका मिलती है आदमी को। In that space between heaven and earth, मतलब पृथ्वी और स्वर्ग के बीच की ये खाली जगह है जो बीच की, he becomes the conduit of communication between both poles of the universe. और ये क्या कम्युनिकेशन क्या होता है, संप्रेषण, मतलब एक दूसरे से बातचीत करना, विचारों का आदान प्रदान करना। और ये जो बीच की जगह है वो पृथ्वी और ब्रह्मांड के बीच में कम्युनिकेशन का मार्ग बन चुकी है। हिज प्रेजेंस, प्रेजेंस कहते हैं उपस्थिति, इज इसेंशियल, मतलब ये बीच की जगह की उपस्थिति जरूरी है। सिर्फ पृथ्वी और आकाश कुछ नहीं कर सकता, जो उनके बीच में जो अंतरिक्ष खाली जगह पड़ी है जो, वो जरूरी है। Even it if, even if it is only suggested, कि इसको चाहे सिर्फ सजेस्ट ही किया जाए, मतलब प्रतीक ही दिया जाए, सिर्फ समझाया ही जाए। Far from being lost और oppressed by the lofty peaks, चाहे इसके अंदर ऊँची ऊँची उठी हुई चोटियाँ, पीक होती है चोटी, चोटियाँ ही क्यों ना हो। He is in Francois Chang's wonderful expression the eye of the landscape. और जो फ्रैंकोइस मतलब इसमें जिसका नाम है फ्रैंकोइस चैंग, उसने एक बहुत ही शानदार एक्सप्रेशन दिया है, बहुत शब्द, सुंदर शब्दों में बोला है। और इसको क्या बोला, the eye of the landscape, मतलब जो ये जो पिक्चर थी उसको बोला गया है भूदृश्य की आँख। ओके, तो ये अपना जो लेसन है यहाँ पे एंड हो चुका है, लेकिन साथ में कोई स्पेशल थिंग दी गई है, गेटिंग इनसाइड आउटसाइड आर्ट। अब हम इसको देखेंगे। गेटिंग इनसाइड आउटसाइड आर्ट मतलब बाहरी कला के अंदर जाना। When French painter Jean Dubuffet mooted the concept of art brut in the 1940s, मतलब कि जो फ्रांसीसी चित्रकार मतलब फ्रेंच पेंटर है जिसका नाम क्या था, जीन डुबुफेट, उसने 1940 का जो दशक था या फिर 1940 के आसपास के जो सन थे वहाँ पे आर्ट ब्रूट, आर्ट ब्रूट किसको बोला है इसने, आर्ट ब्रूट के ऊपर कुछ अवधारणा दी। आर्ट ब्रूट बोल रहे हैं अनगढ़ कला, जिसके अंदर कोई स्पेशल विशेषता नहीं होती जिस कला के ऊपर, और उसकी कुछ अवधारणा दी थी। तो आगे देखिए क्या कह रहे हैं इसमें, the art of the untrained visionary was of minority interest. Minority क्या होता है, अल्पसंख्यक, जिसकी संख्या बहुत कम है। तो इसमें क्या है, लोगों ने बहुत ही कम रुचि रखी, मतलब इसमें माइनॉरिटी रुचि वाले ही थे लोग। From its almost veiled beginning outside art has gradually become the fastest growing area of interest in contemporary art internally. और इसी प्रकार यहाँ से क्या है, तो इसी प्रकार यहाँ से क्या है जो बिगनिंग है, शुरुआत है, किसकी हो रही है, आउटसाइड आर्ट की, बाहरी जो कला है उसकी शुरुआत हो रही थी और धीरे ग्रेजुअल धीरे धीरे बढ़ती गई और सबसे ज़्यादा बढ़ विकास वाला एरिया बन गया और लोग सबसे ज़्यादा इसमें इंटरेस्ट लेने लगे और धीरे धीरे इंटरनेशनली मतलब अंतर्राष्ट्रीय रूप पर इसकी पहचान बन गई। This genre is described as the art of those who have no right to be artist as they have received an formal training. मतलब ये जो शैली है उसका जो शैली, शैली उसको जेनर को बोला गया है, ये जो शैली है उसका जो वर्णन किया गया है किसके लिए हुआ, इस प्रकार से हुआ कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको कलाकार बनने का कोई अधिकार नहीं था, फिर भी उन्होंने कलाकारी की जो शिक्षा ग्रहण की। Yet show talent and artistic inside, और उन्होंने फिर भी क्या कर दिया, लोग कहते हैं आप आर्टिस्ट नहीं बन सकते, आपको अधिकार नहीं है, फिर उन्होंने शिक्षा ग्रहण की और अपने अंदर का जो टैलेंट है और जो आर्टिस्टिक है मतलब अंदर अपने आर्ट की जो कला है उसको दिखाया उन्होंने पूरा। Their works are, their works are a stimulating contrast to a lot of mainstreaming, mainstream offerings, कि जो उनके वर्क्स है, जो उनके कार्य है, जो उनकी प्रतिभा है, जो उन्होंने काम किया है, वो क्या है, बहुत सारी कृतियों के खिलाफ या बहुत सारे जो ऐसे लोग थे जो कहते थे कि ये सही नहीं है, तो उनके खिलाफ उन्होंने साबित करके दिखाया है। Around the time Dubuffet was propounding his concept in India as untutored genius was creating paradise. Paradise किसको बोलते हैं? स्वर्ग को। और उसी समय डुबुफेट ने अपनी अवधारणा में क्या बोला था कि भारत में एक ऐसी जो अप्रशिक्षित प्रतिभा है, ऐ इसमें देखो क्या बोला है इसने, अनट्यूटर्ड जीनियस मतलब जिसको ट्यूशन नहीं दी गया, प्रशिक्षित नहीं किया गया है, और वो क्या क्रिएट कर रहा था, स्वर्ग का निर्माण कर रहा था। लोग तो क्या बोल रहे थे कि इसको कोई शिक्षा नहीं है, ये काम नहीं कर सकता, लेकिन एक बंदा इंडिया में ऐसा था जो क्या है, स्वर्ग का निर्माण कर रहा था। Years ago the little patch of jungle that he began to clearing to make himself a garden sculpted with stone. अब इसमें देखो उसने क्या कि लिटिल पैच ऑफ जंगल, जंगल किसको बोल रहे हैं, तो अपने पता ही है जंगल को ही बोल रहे हैं, इसमें डायरेक्ट जंगल बोल देगा नहीं तो फॉरेस्ट बोलते हैं। तो इसमें ये चीज़ बताई है इसमें कि उन्होंने एक जो जंगल था, छोटा सा क्षेत्र था जंगल का, उसको साफ किया और पत्थर को पुनः प्रयोग में लिया, लिया और इस पदार्थों से उसने एक छोटा सा बगीचा बना लिया साफ करके। और फिर नेक्स्ट देखें, एंड ये देखो इसमें कोई पत्थर से मूर्तियां वगैरह बनाई गई है, जगह साफ की गई दिखा रहे हैं। Recycled material is known to the world today as the rock garden at Chandigarh. और वही लड़का जिसको लोग बोल रहे हैं ये कुछ नहीं कर सकता, उसने इतना अच्छा काम किया, पत-, जंगल को साफ किया, वहाँ से पत्थर उठाया, उसकी कुछ मूर्तियाँ वगैरह बनाई और उसको एक सुंदर पार्क का नाम दिया, और आज वो पार्क रॉक गार्डन चंडीगढ़ के नाम से जाना जाता है।
और देखो नेक्स्ट अब इसमें its 80 year old creator director Nek Chand is now held as India's biggest contributor to outsider art. और उसका जो निर्माता था या उसका जो डायरेक्टर था जिसका 80 वर्ष उम्र थी, नेक चंद को आज आउटसाइडर आर्ट में भारत का सबसे बड़ा योगदान देने वाला माना जाता है। The fifteenth issue spring 2005 of Raw Vision, a UK based magazine pioneer in outside art publications, features Nek Chand and his rock garden sculpture Woman by the Waterfall on its anniversary issue a cover. और अब इसमें देखिए कि जो इसमें आउटसाइडर आर्ट में अग्रणी मतलब सबसे जो मुख्य है इंग्लैंड की एक पत्रिका है जिसका नाम क्या है, रॉ विजन। यहाँ पे लाइन में है रॉ विजन। और उसने अपने जो 50वीं उसकी जो प्रति थी, अपने इतने अंक होते हैं, एक नंबर पत्रिका, दो नंबर, तो उसका जो 50वां अंक था उसमें उन्होंने ये बोला है कि जो नेकचंद है और जो उसका रॉक गार्डन है उसमें एक ऐसी मूर्ति है जो क्या है देखिए इसमें वॉमेन बाय द वाटरफॉल, मतलब वाटरफॉल झरने को बोलते थे, झरने के पास खड़ी हुई जो वॉमेन है वो क्या है सबसे शानदार उसको बताई है उसने। उसने क्या बताया है कि अपना जो वार्षिक संस्करण है उसका, मतलब जो उसका एनिवर्सरी है साल की, और उसके इश्यूज कवर, मतलब उसमें जो कवर पेज है अखबार का उसके ऊपर दी है। मतलब ये चीज़ देखिए, इंडिया के आदमी ने कोई काम किया और इंग्लैंड के अखबार के पहले पेज पे, वो भी जो साल की एनिवर्सरी का अखबार है उसके पेज पे लगे, तो कितनी बड़ी बात है, आप ये सोच सकते हो। The notion of art brut और रॉ आर्ट, मतलब इसमें कोई कच्ची कला बोले या फिर अनगढ़ कला बोले हम, तो ये इस प्रकार की रचनाएँ थी। Was of works that were in their raw state और regards cultural and artistic influence. Influence क्या होता है, प्रभाव। और इसमें क्या है कि वो या तो कला का उनमें कोई अभाव होता था या फिर संस्कृति का पूरा प्रभाव नहीं होता, लोग ये समझते थे उसमें। Anything and everything from a tin to a sink to a broken down car could be a material for a work of art. उसमें ना तो उनके पास पूरी मनी होती थी, ना तो या तो वो क्या करते, कोई ब्रोकन डाउन कार, खराब हुई कार उठा ली कहीं से, टूटी फूटी, या कोई टिन का डब्बा उठा लिया, कुछ ही उठा लिया, और इस प्रकार वो कोई ना कोई ऐसा मटेरियल बनाते, काम करते कला का, मतलब जो अपशिष्ट चीज़ें थी उनसे कोई कला बनाते थे वो। Something Nek Chand has taken to dizzying heights, recognise his art as outstanding testimony of the difference a single man can make when he lives his dream. और इसी में ही देखिए कि नेकचंद को उसकी कला का शानदार परिणाम यहाँ से मिलता है कि जब कोई आदमी अपने सपने जीता है तो कितना बदलाव आ सकता है। इसमें उसके लिए ये शब्द बोला गया है, ये लाइन बोली गई है। The Swiss Commission for UNESCO will be honouring, will be honouring him by way of European exposure of his works. अब देखो स्विस आयोग बोला गया इसमें, स्विस कमीशन।
देखिए स्विस कमीशन का, जो स्विस का आयोग है, किसको बोलेगा, यूनेस्को, उसने क्या किया है कि उसकी कृतियों को सम्मान करेगा। उसमें ये लिखा गया था, ये उसके प्रॉमिस किया गया कि जो यूनेस्को है उसमें जो भी काम किया यूरोप में उसके सारा कुछ दिखाएगा, उसके मॉडल्स दिखाएगा, उसको मतलब इनाम मिलेगा उस चीज़ का, अवार्ड मिलेगा उसको। The five month interactive show realm of Nek Chand. और अब इसमें देखो कि पाँच महीने का चलने वाला एक जो इंटरेक्टिव शो था जिसका नाम क्या रखा गया, रियलम ऑफ नेकचंद, मतलब जो नेकचंद के द्वारा किए गए सारे काम है वो। Beginning October will be held at leading museum in Switzerland, की जो स्विट्जरलैंड के लीडिंग म्यूजियम है, जो सर्वश्रेष्ठ मतलब या प्रसिद्ध म्यूजियम है, वहाँ से अक्टूबर में ये शो स्टार्ट किया जाएगा। बेल्जियम में भी होगा, फ्रांस में भी होगा और इटली में भी होगा। The biggest reward is walking through the garden and seeing people enjoy my creation, Nek Chand says. Nek Chand क्या कहते हैं कि वो जो अवार्ड मिला है मेरे को नहीं मिला, वो उस गार्डन के थ्रू मेरे को मिला, डायरेक्ट नहीं मिला। चलो लोग मेरी आज से क्या करें, जो क्रिएशन है उनको एंजॉय करें। और ये लिखा किसने था, वृंदा सूरी ने, हिंदुस्तान टाइम्स में 28 अगस्त 2005 को। ओके, तो स्टूडेंट्स ये हमारा लेसन यहाँ से कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट इसके क्वेश्चन आंसर हैं और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट लेसन के साथ। तब तक गुड बाय।